नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। बाजार की बात करेंगे। सत्रह नौ सौ पे क्लोजिंग, कल थी सत्रह आठ सौ की क्लोजिंग और आज है सत्रह नौ सौ की क्लोजिंग। एग्जैक्टली हम सौ पॉइंट ऊपर की क्लोजिंग आज दिखाए हैं। कल के कंपैरिजन में अगर हम पॉइंट टू पॉइंट कैलकुलेट करें तो लगभग एक सौ अठारह पॉइंट हम ऊपर बंदी दिए हैं। ये काफ़ी कमाल की क्लोजिंग है। दो दिनों से हमारी क्लोजिंग काफ़ी अच्छी हो रही है, लेकिन ऐसे केसेस में ऑप्शन डेटा रिस्की हो जाता है क्योंकि बाजार जो है वो गैप अप करके सस्टेन करती है। ये जो गैप बनता है उसको बाजार क्लोजिंग बेसिस पे जब फिल नहीं करती तो ऑप्शन डेटा रिस्की बड़े लेवल पे होता है, क्योंकि जो राइटर्स होते हैं वो रिस्क पे आ जाते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर अब आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। एक बार बाजार सत्रह नौ सौ चालीस, सत्रह नौ सौ पैंतालीस के लेवल को तोड़कर क्लोजिंग बेसिस पे ऊपर चलेगी तो बढ़िया मोमेंटम आएगा। अठारह हज़ार से बड़ा रेजिस्टेंस सत्रह नौ सौ पचास का है, तो अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्योंकि वीकेंड है, तो इस बार थोड़ा सीख लीजिए और फिर अगले हफ्ते बाजार में थोड़ी तैयारी के साथ आओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाजार के इंपॉर्टेंट लेवल्स आपको समझाते हैं, यहाँ पर बाजार खुली और कहाँ पर बाजार ने सपोर्ट वगैरह लिया। यहाँ पर आप देखिए एक लेवल आपको बताया गया था हाँ, सत्रह आठ सौ पचास का, सत्रह आठ सौ पचपन का, और वहीं पर बाजार खुलती है और एक्चुअली खुलती थोड़ा सा ऊपर है और उसके बाद वहीं पर आकर सपोर्ट लेती है, लगभग लगभग वहीं पर सपोर्ट लेती है। बाजार में एक बढ़िया अपटिक आ जाता है। सत्रह नौ सौ चालीस के आसपास का बाजार जो है हाई बनाती है और उसके बाद सत्रह नौ सौ सात पॉइंट पर क्लोजिंग दे जाती है। बात करेंगे NIFTRADER SETUP की, क्योंकि यहाँ पर आज कुछ इंटरेस्टिंग हुआ है। टेलीग्राम पे जो लोग जुड़े हैं कि कह रहे हैं कि अरे सर आपने ट्रेड लेने से मना क्यों कर दिया, हमने ट्रेड नहीं लिया। तो भाई हर चीज़ रिस्क रिवार्ड रेशियो के हिसाब से मैनेज की जाती है और आप ये भी जानते थे कि मैंने ट्रेड लेने से मना क्यों किया, लेकिन उसके बाद भी ये सवाल आपको नहीं पूछना चाहिए। जितने भी लोग टेलीग्राम पे मैसेज देख करके सवाल पूछें व्हाट्सएप पे, आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स बताए हैं, जो मैंने आपको सेटअप दिया है, वो सेटअप मेरे बिना भी काबिल है। तो अगर आप मेरी बातों को फॉलो करना चाहते हो तो वो आपके ऊपर है, बाकी उस सेटअप से आप क्या निचोड़ रहे हो वो आपके ऊपर है, क्योंकि वो सेटअप आपको एग्जैक्टली बाई या सेल सिग्नल ही देगा। जो वो सिग्नल मुझे देगा वही सिग्नल आपको भी देगा, वही चीज़ें, वही कैलकुलेशन सबके लिए रहेंगी, वही डेटा सबके लिए रहेगा। सबको पता है कि तीन मिनट पे आज हम हमें सेल साइड का ट्रेड लेना था, फ्यूचर्स में टारगेट हिट हुआ, ठीक है, ऑप्शंस में आपको समझाएंगे अभी ट्रेड। और दस मिनट की कैंडल पे मैंने ट्रेड लेने से क्यों मना किया वो आपको बताएंगे। उससे पहले बता दें, फ्यूचर्स में हमें तीन मिनट की कैंडल पे सेल साइड का ट्रेड मिला था और आराम से हमें यहाँ पर बीस पॉइंट का मोमेंटम मिला। बीस पॉइंट एक बड़ा मोमेंटम होता है, अगर आपको नहीं पता हो तो हज़ार रुपये का प्रॉफिट छोटा नहीं होता। और वहाँ पर अगर आप ब्रोकरेज भी हटा दो तो भी साढ़े सात सौ तो प्रॉफिट कहीं गया नहीं है। अब बात कर लेते हैं दस मिनट की कैंडल पे क्या इंटरेस्टिंग घटा। बहुत ध्यान से देखिएगा, एक बड़ी रिकवरी हमको इस कैंडल पे आई। यहाँ पर जो रिकवरी आई, इस रिकवरी को देखते हुए प्लस मैंने आपको एक लेवल बताया था सत्रह नौ सौ दस का, ठीक है, ये लेवल यहाँ पर आ रहा था ना सत्रह नौ सौ दस, देख लीजिए ये लेवल, ये लेवल की इंपॉर्टेंस क्या है। यहाँ पर बाजार की क्लोजिंग हुई है वो लेवल वही है।
और वहीं पर अब हमको सत्रह नौ सौ पे, यहाँ पर आप देखिए सत्रह नौ सौ पे अगर हमारा सेटअप बाई दे रहा है तो या तो मैं सत्रह नौ सौ दस के ऊपर की क्लोजिंग का इंतजार करूं, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल भी आपको बताया गया है। इसी कारण मैंने यहाँ पर आपको ट्रेड लेने से मना किया। और जो लोग फ्यूचर्स में यहाँ पर ट्रेड नहीं लिए, ऑप्शन में ट्रेड लिए, आपके लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ऑप्शन में ट्रेड लेने के लिए हमें एक रिट्रेसमेंट का वेट करना होता है। सिग्नल हमको पहले मिल चुका है कि हमको बाई जाना है या सेल जाना है। और आज फॉर्चुनेटली फ्यूचर्स में दोनों ही टारगेट हिट होते, क्योंकि मैं यहाँ पर फ्यूचर्स में ट्रेड नहीं लिया दस मिनट की कैंडल पे, आपको भी मैंने मना कर दिया था, आपने भी नहीं लिया होगा। ट्रेड कौन सा लेना था ऑप्शंस में, वो आपको समझा देते हैं, क्योंकि तीन मिनट वाला जो ट्रेड था यहाँ पर मेरा टारगेट हिट नहीं हुआ, तो इसको समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक, ये जो रेड कैंडल देख रहे हैं, यहाँ पर आपको ये पुट बाई करनी थी, कौन सी, सत्रह आठ सौ की। सत्रह आठ सौ की आपको पुट बाई करनी थी इस रेड कैंडल पे। आपका बेस्ट केस सिनारियो में जो एवरेज होना चाहिए था दो सौ पंद्रह के आसपास होना चाहिए था, दो सौ सोलह के आसपास होना चाहिए था, ये आपका एवरेज होता। यहाँ से आप जो टारगेट लगाते, अब यहाँ पर अगर आपको सात सौ रुपये के आसपास कमाना है तो आपका टारगेट लगभग लगभग पंद्रह रुपये का होना चाहिए था, दो सौ तीस। यहाँ पर दो सौ तीस का लेवल आया नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं एक चीज़ आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर आपको ब्रोकरेज कितनी देनी पड़ती है। ठीक, स्टॉप लॉस हमारा यहाँ पर हिट हुआ, ऑप्शंस में हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है कौन सा, सत्रह आठ सौ की पुट में, लेकिन इसका खामियाजा हमें नहीं भुगतना पड़ा। क्यों? क्योंकि यही तो मैंने आपको समझाया है कि जब भी आप कोई ट्रेड लीजिए, जो लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाएं, क्योंकि वहाँ से आपको हेल्प तो मिलेगी। रोज़ ऐसा नहीं होगा कि आपसे जो बताया जाए उसके उल-, उलट ही हो जाएगा। सत्रह नौ सौ दस के लेवल को आपको इंपॉर्टेंट मानना था। अब यहाँ पर आप देखिए, ये वाला जो आपको यहाँ पर, आ, कॉल खरीदनी थी सत्रह नौ सौ पचास की, कुछ लोग अठारह हज़ार की भी कॉल खरीदे हैं, बहुत अच्छी बात है, आप सब एंजॉय कीजिए। बहुत अच्छी बाइंग थी, दो सौ चार, दो सौ पाँच ये लेवल बेस्ट था यहाँ पर बाइंग करने का। लेकिन जिन लोगों ने दो सौ पे बाई कर लिया उनके लिए तो क्या उससे बेटर कुछ हो ही नहीं सकता था। और दस परसेंट का मोमेंटम इसने चुटकी बजाकर आपको दिया है, इवन बारह तेरह परसेंट का मोमेंटम दे दिया, दस परसेंट पे आपका लगभग लगभग टारगेट होना चाहिए। ठीक, और ये दस परसेंट हम कैसे डिसाइड करते हैं, हमें बस साढ़े सात सौ रुपये का प्रॉफिट चाहिए। कुछ लोग पूछते हैं ब्रोकरेज कैसे करती है, कितनी करती है। जहाँ पर एग्जैक्टली ज़्यादा ट्रेड मैं करता हूँ या फिर किसी भी जो भी हमारे पार्टनर्स हैं लगभग इतना ही चार्ज काटते हैं। दो सौ पंद्रह पे हमने कोई कॉल खरीदी, दो सौ तीस पे हमने कोई कॉल बेच दी या पुट खरीदी, पुट बेच दिया। जो ओवरऑल टर्नओवर हुआ हमारा बाईस तेईस पच्चीस हज़ार का हुआ। यहाँ पर हमें जो ब्रोकरेज देनी पड़ती है ना, सत्तर पचहत्तर अस्सी रुपये बस, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, सत्तर पचहत्तर अस्सी रुपये। अब सोचिए आप, मात्र अस्सी रुपये चार्ज दे करके आप ये ऑप्शन का ट्रेड ले रहे हो, तो तकलीफ क्या है? तो वही आपको हैंडल भी करना है। अस्सी रुपये का मतलब क्या है, एक दो रुपये आपके पक्ष में आना चाहिए, क्योंकि पचास की लॉट साइज है। आई होप आप ये भी बात समझ गए होंगे। तो जो भी ट्रेड करना है आपको किसी एक चीज़ पे तो भरोसा करना ही पड़ेगा। सेटअप ने यहाँ पर आपको बढ़िया बाई कॉल दी और टारगेट हिट करके दिया। यहाँ पर हमको सेल कॉल मिली थी, टारगेट हिट नहीं हुआ। फ्यूचर्स में दोनों टारगेट आए हैं। अगर हम सिर्फ सिंपली ट्रेड करते तो यहाँ पर हमने ऑप्शंस में ट्रेड किया, ऑप्शन में हमें यहाँ पर स्टॉप लॉस मिला, फ्यूचर्स में हमें यहाँ पर टारगेट मिला। प्योरली अगर हम सेटअप की बात करें तो आज हमारा तीन टारगेट और एक स्टॉप लॉस आया है, तीन टारगेट एक स्टॉप लॉस। ठीक, कोई सवाल सुझाव हो तो कनेक्ट कीजिएगा व्हाट्सएप पे। और हाँ, जिनको शिकायत रहती है कि भाई साहब मेरे द्वारा पूछे हुए सवालों का हमें जवाब नहीं मिलता, तो मैंने आपको कई बार समझाया है दोस्त कि स्टॉक स्पेसिफिक सवाल मत पूछिए, मत पूछिए। ये आप गलत कर रहे हो अपने साथ, क्योंकि आपको आपके अलावा कोई और जवाब नहीं दे सकता। रिलायंस का चार्ट मैंने क्यों खोला है? क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने आपसे कहा था बाजार के मुकाबले यहाँ पर अभी मोमेंटम बाकी है। रिजल्ट की उम्मीद तो TCS से भी काफ़ी ज़्यादा है, हो सकता है रिलायंस से भी लोग लगा कर बैठे हों, इसीलिए यहाँ पर भी एक बढ़िया मोमेंटम आ रहा है। और पिछला ये जो मोमेंटम आया है ना, रिलायंस ने ही पूरी बाजार को संभाला है। और अगर आपको याद हो तो मैं आपको कहा करता था कि अब जो आखिरी बड़ा मोमेंटम आएगा वो रिलायंस के सपोर्ट से ही आ पाएगा। तब रिलायंस इक्कीस बाईस सौ पे अवेलेबल था, आज रिलायंस सत्ताईस सौ पे अवेलेबल है। बड़ा मोमेंटम दिखाया है। IT stocks ने आज दिल खुश किया है। TCS का रिजल्ट है, कोशिश करेंगे डिस्कस करें आपके साथ रिजल्ट। टॉप मूवर्स की बात करें उससे पहले कि स्टॉक आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, यहाँ पर आज बड़ी गिरावट आई है, लगभग लगभग तीन परसेंट की। पिछली बार रिजल्ट देखकर डर सा लग गया था, लेकिन फिर भी स्टॉक नहीं गिरा। और इस बार क्या होगा? इस बार भी वही होगा। देखते हैं, रिजल्ट से उम्मीद काफ़ी है इन स्टॉक से, क्योंकि ये काफ़ी वैल्यूएबल स्टॉक्स हैं, इसीलिए इतना महंगा ट्रेड करते हैं। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि स्टॉक गिरा हुआ है, अगर रिवर्सल दिखाए तो पकड़ना जरूर। बात कर लेते हैं टॉप मूवर्स की। निफ्टी नेक्स्ट 50 अंडर परफॉर्म किया है केवल दो स्टॉक्स के कारण। और यहाँ पर लिस्ट आप देखिए, Piramal enterprises, ICICI Prudential life, Chola finance, Adani green, Adani transmission, ये सब गिरे हैं। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ और पिरामल, ये दो स्टॉक्स ने इस इंडेक्स को ही नेगेटिव में क्लोजिंग दिलवा दी, सौ पॉइंट वो भी। अब बात कर लेते हैं निफ्टी मिड कैप की। इसने अगर पॉजिटिव परफॉर्मेंस आज दिखाई है तो किसके कारण? किसके कारण? एमआरएफ पचासी हज़ार। माइंड ट्री देखिए, माइंड ट्री देखिए पाँच परसेंट ऊपर बंदी दिया है। कोफोर्ज पौने चार परसेंट ऊपर, एस आर एफ साढ़े तीन percent, I R C T C साढ़े तीन परसेंट। गिरने वाले स्टॉक्स में Godrej properties, M F S L, Ramco cement, Gujarat gas, Cummins India, ये सब गिरे हैं। गोदरेज प्रॉपर्टीज तो साढ़े चार परसेंट गिर गया। निफ्टी बैंक अंडर परफॉर्म किसके कारण किया? आपके प्यारे दुलारे बैंकों के कारण, कोटक और एच डी एफ सी। भागे कौन कौन? Axis bank, A U small, P N B, R B L, Bandhan, लेकिन कुछ कर नहीं पाए। इस इंडेक्स को खास मोमेंटम नहीं मिल पाया। और निफ्टी ने जो आज सबको आउट परफॉर्म किया है ना, किसके कारण? IT stocks के कारण और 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 जो मैंने आपको शुरू में चार्ट दिखाया, रिलायंस के कारण काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। Mahindra and Mahindra finance, Axis bank, Bajaj Finserv, SBI और आईसीआईसीआई बैंक, ये थे out performer Nifty financial services के। गिरने में Piramal enterprises, ICICI Prudential life, Chola finance, Muthoot finance, SBI life थे जो डेढ़ दो तीन चार पाँच परसेंट भी गिर गए। अब बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। Reliance, Wipro, Infosys, Tata Motors, Tech Mahindra, धूम धड़ाका धूम धड़ाका धूम धड़ाका। रिलायंस पौने चार परसेंट ऊपर क्लोजिंग, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, क्या मस्त मोमेंटम है। गिरने में Coal India, SBI life, NTPC, Maruti, Shree cement, कुछ खास गिरावट थी नहीं, इसी कारण ये इंडेक्स गजब की तेजी के साथ बंद हुआ। अदरवाइज GLOBAL MARKET से हमारे लिए कुछ खास संकेत थे नहीं।
हम नहीं डिजर्व करते थे कि आज हम सत्रह नौ सौ पे क्लोजिंग दे जाएं, लेकिन अब देकर गए हैं तो सोच लीजिए, है ना कमाल। रिलायंस अकेले एकदम, कहते हैं ना, अकेले चना भाड़ नहीं फोड़ता। आओ भैया स्टॉक मार्केट में दिखाएं अकेले चना भाड़ फोड़ रहा है। अभी आ, आपसे विदा ले रहे हैं, जल्दी मिलते हैं। बढ़िया है बाजार की क्लोजिंग और आज बढ़िया दिन भी गया। हाँ, अब बात करते हैं सत्रह नौ सौ दस वाले लेवल की और यहाँ पर जो चार्जेस लग रहे हैं इसकी। अगर आपका ब्रोकर यहाँ पर सौ रुपये या उससे ज़्यादा चार्ज ले रहा है तो थोड़ा सा आपको चेक करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप कमा ही कितना रहे हो, सात आठ सौ रुपये। और हाँ, ये सात आठ सौ कितना पैसा लग, लग कर आ रहा है, दस ग्यारह हज़ार। अब उसके हिसाब से देखोगे तो आपका रिटर्न पाँच छः परसेंट का हो गया। कुछ लोग कहेंगे कि अरे सर आप इतना भयंकर रिस्क दिला रहे हो। भाई एक चीज़ याद रखना, आप चालीस की रफ्तार में गाड़ी चलाओगे तो एक घंटे में चालीस किलोमीटर जाओगे, साठ की रफ्तार से चलाओगे साठ किलोमीटर जाओगे, अस्सी की रफ्तार से चलाओगे अस्सी किलोमीटर जाओगे। I hope ये तो आपको बात पता है। लेकिन यहाँ पर गाड़ी चलाओगे तो गिर गए तो मरोगे नहीं, यहाँ पर गिर गए तो हाथ पैर टूट जाएगा लेकिन मरोगे नहीं, और यहाँ पर गिर गए, बाइक से बता रहा हूँ, कार से नहीं, कार से गिरोगे नहीं, ठीक। और यहाँ पर या उसके ऊपर अगर गए और गिर गए तो बचने के चांसेस कम होते हैं। तो हमको शुरुआत यहाँ से करनी है, सीखना है। कुछ ऐसे एक्सपर्ट्स हैं जो अस्सी और नब्बे सौ गाड़ी चलाते हैं, गिरते भी नहीं। तो बस कोशिश यही करनी है कि हम गिरे ना, हमारा क्रैश ना हो। तो क्रैश किस तरीके से होता है, कुछ लोग कहते हैं ऑप्शन बाइंग में बहुत रिस्क होता है। तो भाई अगर कोई ऑप्शन आप दो सौ पे बाई कर रहे हो, मैं मान रहा हूँ कि वो एक दिन जीरो हो जाएगा, लेकिन जीरो होने के लिए उसे डेढ़ सौ, सौ, पचास, पच्चीस, पंद्रह, दस और पाँच के रास्ते से आना होगा ना। तो आपको पता है ना कि मुझे कहाँ एग्जिट करना है। दो सौ पे खरीदे हो तो एक सौ पचहत्तर पे एग्जिट प्लान भी तो होना चाहिए। समझिए बात को मैं क्या कह रहा हूँ। रिस्क मैनेज आप ही को करना है। हर जगह रिस्क है, इक्विटी कैश में भी रिस्क है, कई कई स्टॉक्स बर्बाद हो गए हैं, बिल्कुल मानता हूँ ऑप्शंस में ज़्यादा रिस्क है। इसीलिए मैं कहता भी हूँ कि जो लोग ऑप्शन के रिस्क को समझते हों केवल वही OPTION TRADING के लिए जुड़ने की कोशिश करें। जो लोग नए आए हो वो इक्विटी कैश में ही करो, लेकिन जो रिस्क समझता है उसे बात पता है कि अगर मैं सात आठ परसेंट कमाने के लिए सात आठ परसेंट दांव पे लगाने के लिए तैयार खड़ा हूँ तो ही ऑप्शंस मेरे लिए है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज करके सात आठ की जगह मैं आठ दस परसेंट भी कमा सकता हूँ, लेकिन वो हमेशा होगा नहीं। तो इसीलिए रिस्क रिवार्ड मैनेज ही करना होगा और लॉन्ग टर्म में तभी हम ट्रेडिंग से पैसा कमा पाएंगे। जल्दी मिलते हैं, कोई सवाल हो तो व्हाट्सएप पे पूछेगा। नमस्कार।